शेक मेरा सवाल यह था, चाहिए मर्द हजरातो या उरत हो, आज कल हाइब रो निकालना या सीने पे के बाल निकालना और हात पे पैर पे सब बाल निकालने के कर रहे हैं, यह क्या शेरियत से सही है या गलत है? जी तो देखिए इसमें कई एक मसाइल है एक मसला तो आपने कहा आइबरो निकालना आइबरो निकालने के सिलसले में तो सरी तोर से हदीश है अल्लाह के नभी सलसले की हराम है उसमें कोई शक्त नहीं है उसके हराम होने में चेहरे का बाल है अब चेहरे में मर्द भी आ सकता ह आउरत भी आ सकती है अगर आउरत के चेहरे पर कोई ऐसा बाल इस तरह का बाल आ जाता है जो आम तोर से असल फितरत के खिलाफ है जैसे आउरत को बड़ी-बड़ी मूचे आ जाएं जो की बिलकुल मर्द जैसी लगें तो उसके लिए जायज है क्योंकि वो एक तरह से आयब ह उस आयब को जायल करना उस बीमारी को खदम करना ये उसके लिए जायज है लेकिन अगर आउरत का चेहरा नार्मल है जो नार्मल तरह से जिस तरह होता है वो ऐसा है उसके बाद भी वो चेहरे पर बहुत मामुली जो इस तरह बाल जैसी चीज़े होती है उसको जायल कर रही है तो इस बारे में उलमा के हाँ अखिलाफ है लेकिन सही बात यह है कि पूरे चेहरे पर कहीं से भी औरत बाल नहीं निकलवाएगी सिर्फ इसी शकल में निकलवा सकती है कि जब हो इस तरह से आ जाए कि मर्दों जैसा लगने लगे तब के लिए जायज होगा चेहरे का बाल निकलवाना मर्द के लिए चेहरे का बाल मर्द के चेहरे पर या तो मूचे होती है या तो दारी होती है तो दारी तो जायज नहीं है दारी को बढ़ाना है मूचों को कटवाना है मूचों को कटवाना है दारी को बढ़ाना है ये मर्द के चेहरे का हुक्म है अब उसके बाद गिस्म के बाल पर आते हैं जैसे सीने पर पीट पर जो बाल है चाहे वो औरत का हो या मर्द का हो इसमें असल ये है कि ये जायज है क्योंकि इस सिल्सले में ना तो मना किया गया है ना तो इसके अजाज़त के सिल श्रियत में इसतरे की चीजों का जहां होकम नहीं बैान किया गया है श्रियत, खामोश है उसका होक Bयान करने से वो अफ होई यानि जायज है अगर कोई चाहे तो जाहिल कर सकता है और बाकी रखना चाहे तो बाकी रखे, ले हाजा जिसम के दूसरे हिस्थों के बाल के सिल्च जी आउरत के देखिए चेहरे पर या एक तो अबरू पर बाल होते हैं है ना इसके बारे में तो कतान सरी तोर से हदीश आ गई आ अल्लाह के नभी सल्लम की लान अल्लाहू अन्नामसा वल्मतनमसा अवकमा काला नभी सल्लम नमस कहते हैं यह अबरू के बाल को उखाडना उखाडते हैं यहाँ अबरू के बाल को दुरू करना सिर्फ एक शकल एक सूरत में जाइज है जिसको बहुत सारे अलमा ने जिक्र किया है जैसे किसी औरफ का ये जो अबरू का बाल है इतना ज्यादा इस तरह से हो जाता है कि आम तोर से नेचुरल वो नहीं होता है नी गेर फि σας हो जाता है बढ़े-बढ़े हो गहे नीचे लड़का हुआ है मतलब गेर फिbrush हो जाए अगर वो गेर फित्री हो जा जाए तो उसको उ उसको निकालती है बाल का उनका फिर बात में गहर्फिरी हो जाता है लेकिन जो छोड़के रखेगी उसका गहर्फिरी नहीं होगा तो इसमें असल ये है कि अबरू के बाल निकलोूना यह और अउरत के लिए जायज नहीं हम अब उसके बाद चेहरे का मसला आता है चेहरे के बाकी जो हिस्से का मसला बाकी हिस्से का भी वही हुकम है सही कौल के मताबिक कि जिस तरह से अबरू का बाल नहीं निकाल सकती और उसी तरह चेहरे के बाकी हिस्से का भी बाल वो नहीं निकालेगी इसको भी बहुत सारे उल्मा ने नमस में मूचें मूचों पर उसके बाला गए अब वो औरतों से मर्दों से मुशावे लग रही है उसका चेहरा लग रहा है तो ये गोया की गहर फित्री है उसको जायल करना उसके लिए जायज है अब यहां पर ये जो मैंने गुफ्तगू किया इससे एक असूल निकल करके सामने आय वो असूल क्या है कि अगर कोई आयब है तो उस आयब को जायल करना ये जायज है लेकिन अगर आल लेडी वो फित्री है तब उसमें तबदीली करना ये जायज नहीं है अगर कोई आयब है तो उसको खतम करने के लिए बाल को खाड़ना ये जायज है तो शेक ये चेहरे के लिए कोई दलील है कि असल में बहुत सारे अलुमा कहते हैं कि वो भी नमस है इसलिए इसलिए चेहरे के बाल के सिलसले में बाद अलुमा का यह भी मौकिफ है कि चेहरे का बाल वो अबरु वाले बाल में दाखिल नहीं है लेकिन लेकिन यह मसला मुतशाबहात में से है तो उस में क्यों धाकिल होने जाए और अगर उसका जो एक तो बहुत खराब लगता है तो शेफ में मैं यही तो बताने की कोशिश कर रहा हूं शायद मैं अपनी बात बता नहीं सका वाज़ तोर से अगर उसके चेहरे पर बाल आ जाता है तो उसके लिए जायज है एक तो होता है जो नेचुरल होता है बिल्कुल नेचुरल हो दिखता भी नहीं है अब जबरदस्ती औरत उसमें केमिकल लगा के मशीने लगा करके उसको निकालती है वो दिखता भी नहीं है दूसरे को वो जायज नहीं है लेकि अगर बाल आ जा रह है तो उसको तो अलड़ी हम कह रहे हैं कि वो जायज है क्योंकि वो जो है लगने लगा वाज़ेश है निजाकर लोग फेर बारक लोग